Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को प्यारा सा sleeves design बनाना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से, और इस स्लीव्स बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है, तो आप सभी ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हमने बॉर्डर कट कर ली है। प्रिंटेड फैब्रिक और लाइनिंग फैब्रिक में इसके मेजरमेंट करेंगे तो इसका लंबाई है 15 इंच, इसको चौड़ाई है 5.5 इंच। और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से इस बॉर्डर को हम ऊपर के साइड इस लाइनिंग को रख देंगे और यहाँ पर हाफ इंच दोनों साइड छोड़ते हुए इसको स्टिचिंग कर लेनी है। स्टिचिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको दूसरे साइड पलट लेंगे। तो हमारा जो यहाँ पर बॉर्डर है वो दोनों साइड अच्छी तरीके से फोल्ड हो चुकी है। अब कुछ इस तरीके से इसको सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद चारों साइड, चारों किनार के साइड इसको अच्छी तरीके से स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा बॉर्डर है वो स्टिचिंग हो चुकी है। अब जितना भी हमारा पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। अब इसमें हम कुछ इस तरीके से लेस लगा देते हैं दोनों साइड। तो ये लेस आप अगर परचेस करना चाहते हैं तो सिलाई मटेरियल के दुकान में इसको आप आसान तरीके से ले सकते हैं। तो दोनों साइड इस लेस को हम लगा देते हैं। एक साइड हमारा लेस लग चुकी है। अब चलिए दूसरे साइड भी इसको लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जो बॉर्डर है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुकी है। तो हमने पहले से स्लीव्स को कट करके रखे हैं। इसके लंबाई है 16.5 इंच और इसको चौड़ाई है 8.5 इंच। अब कुछ इस तरीके से यहाँ पर भी मेजरमेंट कर लेते हैं। 5.5 इंच है और यहाँ से हमें 7 पॉइंट में एक छोटा सा निशान लगा देंगे। अब यहाँ पर छोटा सा कट लगा देंगे और मिडिल पॉइंट पे भी छोटा सा कट लगा देनी है। कुछ इस तरीके से इसको खोल लेंगे। अब खोलने के बाद मिडिल पॉइंट से छोटा छोटा प्लेटेस हम लगाना स्टार्ट करते हैं। आप चाहो तो थोड़ी सी बड़ा प्लेटेस भी यहाँ लगा सकते हैं। तो हमने एक से डेढ़ इंच के करीब इस प्लेटेस को डाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स जहाँ पर हमारा छोटा सा कट लगी हुई है वहाँ तक ही इस प्लेटेस को डालेंगे। तो देख ही सकते हैं एक साइड जो है हमारा कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको स्टिचिंग कर लेते हैं।
एक साइड स्टिचिंग हो चुकी है तो अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड को भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल के ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना जब भी हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो फ्रेंड्स, देख ही सकते हैं नीचे के ओर हमारा स्टिचिंग हो चुकी है। अब ऊपर के ओर कुछ इस तरीके से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद थोड़ी सी यहाँ पर राउंड शेप करते हुए घुमाएंगे और यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से अच्छे से हल्की हाथों से इसको स्टिचिंग कर लेंगे। अब स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक, एक्स्ट्रा धागा है, इसको राउंड शेप करते हुए कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर कटिंग हो चुकी है, तो दोनों पार्ट हमारा रेडी हो चुकी है, ऊपर वाला पार्ट और नीचे का बॉर्डर। तो चलिए इसको जॉइंट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से इसको खोलेंगे और इस बॉर्डर को हम ऊपर के साइड पे रखेंगे। ऊपर के साइड में रखने के बाद कुछ इस तरीके से इस बॉर्डर को स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो सीधा ही इस बॉर्डर को लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बॉर्डर भी अटैच हो चुकी है। चलिए इसमें डिज़ाइन क्रिएट करते हैं। अब डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए इसको रख देते हैं साइड पे और यहाँ पर एक पट्टी लेंगे जो कि ढाई इंच चौड़ाई है। इसको डबल फोल्ड कर देंगे और इसको सीधा स्टिचिंग कर लेते हैं। डबल फोल्ड करते हुए अच्छी तरीके से इसको सीधा स्टिचिंग कर लेंगे। अब इसमें हम चुन्नट बनाएंगे, छोटा छोटा प्लेटेस, बहुत ही छोटा छोटा प्लेटेस यहाँ पर लगाते जाएंगे। कुछ इस तरीके से इस प्लेटेस को लगाते जाएंगे। आप जितना भी छोटा प्लेटेस यहाँ पर लगा सकते हैं लगा दीजिएगा। और इसको लगाने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है जब आप इस डिज़ाइन को लटकन में यूज़ करते हैं। तो चलिए फटाफट से इस प्रोसेस को भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो प्लेटेस है वो भी बनके रेडी हो चुकी है। अब इसमें लटकन क्रिएट करेंगे। तो ढाई इंच लंबाई, ढाई इंच चौड़ाई इस दो फैब्रिक के लिए ली है। इसको हम कॉर्नर से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हल्की सी राउंड शेप देते हुए इसको कटिंग कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारा पट्टी को बनाने के लिए कुछ इस तरीके से इसको कटिंग करेंगे और ऊपर के साइड इस प्लेटेस को रखते जाएंगे और स्टिचिंग करते जाएंगे।
अब कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से इस प्लेटेस को यहाँ पर ऊपर के साइड रखेंगे और इसको दोनों ही फैब्रिक पकड़ते हुए इसको स्टिचिंग कर लेंगे।
तो कुछ इस तरीके से इसको स्टिचिंग करना है। चलिए फटाफट से इसको कंप्लीट कर लेते हैं।
अब ऊपर के साइड में साइड में भी सिलाई लगा देते हैं।
तो देखिए यहाँ पर इसको स्टिचिंग।
कुछ इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद हमारा जो लटकन है कुछ इस तरीके से तैयार हो चुकी है। अब इसमें थोड़ी सी और भी अच्छे खूबसूरत डिज़ाइन दिखने के लिए यहाँ पर लेस लगा ले रही हूँ। अगर आपका पास कोई सा भी डिज़ाइन के लेस है तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों ही लटकन हमारा तैयार हो चुकी है। अब इसको हम मार्केट वाला डोरी के साथ अटैच कर लेंगे। कुछ इस तरीके से इसको मिडिल में मार्केट वाला डोरी को रख देंगे और यहाँ पर सीधा स्टिचिंग कर लेते हैं। ऊपर के साइड आप ज़रूर एक गिर दे देना है। उसके बाद इस डोरी को पकड़ते हुए खींच लेंगे तो बाहर की तरफ़ बहुत ही आसान तरीके से इस डोरी को बाहर कर पाएँगे। तो दोनों ही साइड हम इस डोरी को अटैच कर दी है। अब इस लटकन को मिडिल में लगाने के बारी है। तो कुछ इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से इस डिज़ाइन को क्रिएट की है। अगर वीडियो पसंद है वीडियो के एक लाइक ज़रूर करना। तो देख ही सकते हैं अब जो भी हमारा पास इस प्लेटेस बची हुई थी, यहाँ पर सुविधा के मदद से एक साइड से स्टिचिंग करना स्टार्ट कर दी है। दूसरे साइड तक हमें इसको स्टिचिंग करना है, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावर बन के तैयार होने वाले हैं। तो देखते रहिए कैसे इस खूबसूरत फ्लावर को हम बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से इसको टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद दोनों साइड जो हमारा खुला हुई थी उसको हम ज्वाइंट कर लेंगे। अब ज्वाइंट करने के बाद इसको हम कुछ इस तरीके से मिडिल में पहले हम डोरी को कुछ इस तरीके से स्टिचिंग करेंगे। उसके बाद इस फ्लावर को मिडिल में रखेंगे इस डोरी को और यहाँ पर इसको भी स्टिचिंग कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस मिडिल में हम इस फ्लावर को लगाएँगे जो कि देखने में बहुत ही कूल लग रही है। आप कोई भी डिज़ाइन में बना सकते हैं, ब्लाउज या फिर स्लीव्स या फिर कमीज में इस डिज़ाइन को बनवा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगती है बनने के बाद। अब यहाँ पर हमने एक बड़ा सा मोती लगा दी है, देखने में बहुत ही प्यारा लग रही है। कमेंट में ज़रूर बताएँ कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद है वीडियो के एक लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching my videos. चलिए फिर से मिलते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो।